नमस्कार दोस्तों, भारतीय क्रिकेट के धुरंधर के अंतर्गत पिछले मंगलवार को आप चंद्रशेखर से मिले और आपने उस एपिसोड को खासा पसंद किया, इसके लिए आपका शुक्रिया और आपका आभार। आज मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं एक हरफन मौला खिलाड़ी से, एक all rounder से, परंतु अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी की अपेक्षा वो अपने क्षेत्र रक्षण के कारण आज भी माना जाता है, विश्व में आज भी उसका सम्मान है। जी हां, एकनाथ सोल्कर से। एकनाथ सोल्कर का जन्म 18 मार्च 1948 को मुंबई में हुआ था। ये बहुत ही गरीब परिवार से थे। अपने माता पिता और पांच भाई बहनों के साथ यह एक झोपड़ी में पले और बढ़े। जीवन की कोई भी कठिनाई उनके मार्ग में बाधा न बन सकी। अथाह संघर्ष का सामना करते हुए उन्होंने अंततः अपने लक्ष्य को प्राप्त किया। इनका पूरा नाम एकनाथ ढूनू सोलकर था। लोग इन्हें इक्की सोलकर के नाम से भी पुकारते थे। सोलकर के पिता हिंदू जिमखाना में ग्राउंड्समैन थे और उस मैदान में खेले गए मैचों का स्कोरबोर्ड पर स्कोर बदलने का काम किया करते थे। जिमखाना में उन्होंने नेट्स पर गेंदबाजी करते हुए cricket सीखा। तभी गावस्कर के मामा और भारतीय क्रिकेट के विकेटकीपर माधव मंत्री की निगाह सोलकर पर पड़ी। सोलकर के उत्साह और खेल से वे काफी प्रभावित हुए और उन्होंने सोलकर को स्कूल भेजने की व्यवस्था की। कठिनाइयों से सोलकर कभी भी विचलित नहीं हुए। उन्नीस में उन्हें इंडियन स्कूल्स टीम का कप्तान चुन लिया गया। आश्चर्य की बात यह है कि इस टीम में भारतीय क्रिकेट के महानतम सितारे मोहिंदर अमरनाथ और सुनील गावस्कर भी थे। साल भर बाद ही उन्होंने मुंबई के लिए प्रथम श्रेणी cricket में पदार्पण किया। सोलकर पर भारतीय चयनकर्ताओं की निगाह शीघ्र ही पड़ गई और उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्हें भारतीय क्रिकेट टीम में चुन लिया गया और न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को पहला test match खेला। अपने कैरियर का अंतिम test match उन्होंने 1 जुलाई 1977 को इंग्लैंड के खिलाफ खेला था। उन्होंने अपने cricket कैरियर में 27 test match और 7 वनडे मैच खेले। पहला वनडे 13 जुलाई 1974 को उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ और 22 फरवरी 1976 में न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने अपना अंतिम एक दिवसीय मैच खेला। अपने 27 टेस्ट मैचों में सोलकर ने एक हजार अड़सठ रन बनाए, जिसमें एक शतक और छह अर्धशतक शामिल हैं।
सोलकर अपने दौर के एक सफल ऑलराउंडर माने जाते हैं। निसंदेह वह हरफन मौला खिलाड़ी थे। वह बाएँ हाथ के बल्लेबाज और बाएँ हाथ के गेंदबाज थे। वह मध्यम गति की तेज गेंदबाजी के साथ स्पिन गेंदबाजी भी बखूबी किया करते थे। उनकी हरफन मौला क्षमताओं के कारण ही उन्हें गरीबों के सोबर्स के रूप में भी जाना जाता है। वह अलग बात है कि गेंदबाजी और बल्लेबाजी से उन्होंने कोई रिकॉर्ड न तोड़ा हो, परंतु जब क्षेत्र रक्षण की बात आती है तो उनकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। सोलकर ने 27 मैचों में तिरपन कैच लग के, जिनमें ज़्यादातर असंभव से लगने वाले कैच थे, cricket के अब तक के सबसे महान क्षेत्र रक्षक के बारे में यदि कहीं कोई चर्चा हो और उसमें महान सोलकर की चर्चा ना हो तो बिना सोलकर के वे सभी चर्चाएँ अधूरी हैं। सोलकर जिस दौर के खिलाड़ी हैं, उस दौर में इतना cricket नहीं खेला जाता था। cricket का मौसम सर्दियाँ ही थी, कोई विदेशी टीम तीन या पाँच टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने के लिए भारत आती थी या फिर भारतीय टीम भी तीन या पाँच टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने के लिए विदेश का दौरा करती थी। बमुश्किल साल भर में आठ या दस test match खेले जाते थे। प्रथम श्रेणी cricket उस समय बहुतायत में खेला जाता था। सोलकर ने एक सौ नवासी प्रथम श्रेणी मैचों में आठ शतक और छत्तीस अर्धशतकों के साथ छह हजार आठ सौ इक्यावन रन बनाए। उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 145 रन not out है और प्रथम श्रेणी मैचों में उन्होंने दो सौ छिहत्तर विकेट भी लिए। दस बार उन्होंने एक पारी में पाँच विकेट लेने का करिश्मा भी कर दिखाया। प्रथम श्रेणी मैचों में उन्होंने 190 अचंभित कर देने वाले कैच भी पकड़े। छठे और सातवें नंबर पर वह बल्लेबाजी करने के लिए आते थे। गेंदबाजी के समय उनके जोड़ीदार उस समय आबिद अली हुआ करते थे। सही मायने में देखा जाए तो मध्यम गति के गेंदबाजों का इस्तेमाल उस दौर में सिर्फ गेंद की चमक फीकी करने के लिए ही किया जाता था। मध्यम गति के गेंदबाजों से अधिकतर पाँच या छह ओवर फिंकवाए जाते थे। उसके बाद आक्रमण की बागडोर स्पिनरों के हाथों में आ जाती थी। यदि गेंदबाज की किस्मत अच्छी है तो इन पांच छह ओवर में उसे एक या दो विकेट मिल जाया करते थे। टेस्ट मैचों में सोलकर का गेंदबाजी में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 28 रन देकर तीन विकेट का है। बात 1971 टेस्ट सीरीज के ओवल मैदान की है, जब चंद्रशेखर ने 38 रन देकर छह विकेट चटकाए थे। इस मैच के साथ सीरीज जीतने का जितना श्रेय चंद्रशेखर को मिला, उतना ही श्रेय सोलकर को भी जाता है।
इस सीरीज़ के प्रथम टेस्ट में उन्होंने शानदार सड़सठ रन बनाए और विश्वनाथ के साथ बानवे रन की महत्वपूर्ण साझेदारी निभाई, जिससे प्रथम पारी में भारत लीड लेने में कामयाब हो गया। ओवल में उन्होंने 28 रन देकर तीन इंग्लैंड के बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाया और 44 महत्वपूर्ण रन बनाते हुए असंभव से लगने वाले दो कैच लेकर उन्हें संभव बना दिया। उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में जब टोनी लुइस की टीम पाँच टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने के लिए भारत आई तो दिल्ली के पहले टेस्ट मैच में सोलकर ने अपने बल्ले से शानदार 75 रन बनाए। इस सीरीज़ में 12 कैच लपक कर सोलकर ने यह सिद्ध कर दिया कि विकेट के करीब क्षेत्र रक्षण करने में वह विश्व में सर्वश्रेष्ठ हैं। उस समय भारतीय स्पिनरों का जितना खौफ था, उससे ज़्यादा खौफ बल्लेबाजों के जहन में सोलकर का हुआ करता था। विकेट के नज़दीक, बल्ले के काफ़ी करीब short leg पर सोलकर का खड़ा होना ही बल्लेबाजों के आत्मविश्वास को डिगा देता था। बल्ले से लगकर गेंद उछली नहीं कि पलक झपकते हुए सोलकर के हाथों में हुआ करती थी। बदहवास सा बल्लेबाज एक बार सोलकर को देखता था तो एक बार अंपायर की खड़ी उंगलियों को। जिन मैचों को, जिन कैचों को पहले ही असंभव मानकर फील्डर उन्हें लपकने का प्रयास नहीं करते थे, उन कैचों को अपनी फुल डाइव से हाथों में लपक कर सोलकर आसान बना दिया करते थे। टोनी ग्रेग ने सोलकर को उस दौर का short leg का सर्वश्रेष्ठ फील्डर माना है। वहीं जियोफ बायकाट भी सोलकर को विकेट के नज़दीक का सर्वश्रेष्ठ फील्डर मानते हैं। सोलकर स्लिप पॉइंट और short leg की फील्डिंग के विशेषज्ञ थे। स्मरण रहे कि विकेट के नज़दीक क्षेत्र रक्षण करने के लिए क्षेत्र रक्षकों के पास आज जैसे सुरक्षा कवच नहीं हुआ करते थे। बिना किसी सुरक्षा कवच के बल्ले से बमुश्किल एक मीटर की दूरी पर खड़े होकर फील्डिंग करना आसान नहीं था। सोलकर लंबे बालों के शौकीन थे और वही लंबे बाल ही उनका हेलमेट हुआ करते थे। इतना नज़दीक फील्डिंग करने के कारण सोलकर कई बार चोटिल भी हुए, परंतु उन्होंने short leg और स्लिप पॉइंट पर फील्डिंग करना नहीं छोड़ा। स्पिनरों को की कामयाबी के लिए नज़दीक की फील्डिंग बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। सोलकर इसको भली भांति समझते थे। उन्होंने अपनी चीते जैसी फुर्ती से असंभव कैचों को लपक कर कई बार मैच का रुख मोड़ दिया। भारतीय स्पिनरों को सोलकर पर पूरा भरोसा था और अपनी फील्डिंग की बदौलत इस भरोसे को सोलकर ने हमेशा ही कायम रखा।
बिशन सिंह बेदी ने एक बार कहा था कि सोलकर के बिना हम कभी भी कामयाब गेंदबाज हो ही नहीं सकते थे। सोलकर cricket के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित थे। उनके पिताजी जब अस्पताल में अंतिम साँसें ले रहे थे तभी टीम हित में बंगाल के खिलाफ सोलकर रणजी ट्रॉफी खेलने मैदान में उतरे थे। इसी मैच के दौरान उनके पिता का देहांत हो गया। अगली सुबह पिता की चिता को अग्नि देकर वह मैदान में बल्लेबाजी करने उतर आए और उन्होंने महत्वपूर्ण 29 रन बनाकर मुंबई को मैच जीतने में सहायक भूमिका निभाई। 26 जून 2005 को दिल का दौरा पड़ने के कारण एकनाथ सोलकर की मृत्यु मुंबई में हो गई। तो ये एक छोटी सी मुलाकात थी भारतीय cricket के और विश्व के एक महानतम फील्डर, महानतम क्षेत्र रक्षक एकनाथ सोलकर से। मैं चाहूँगा कि जैसे आप लोगों ने चंद्रशेखर वाले एपिसोड को पसंद किया, इसको भी पसंद करें, मेरा मनोबल बढ़ाएँ और स्मरण रहे अगले मंगलवार को हम आपको मिलवाएँगे अपने समय के एक सफलतम कप्तान से। जी हाँ, 1971 के दौर में उसने वेस्टइंडीज और इंग्लैंड को हराकर भारतीय cricket का सर गर्व से ऊँचा किया था। पहचान रहे होंगे आप अजीत वाडेकर। अगले मंगलवार को हम अजीत वाडेकर से मिल रहे हैं। तब तक ये सोलकर वाला एपिसोड देखिए और आपके प्यार की, आपके सहयोग की मुझे बहुत ज़रूरत है। इस चीज़ को अपने जहन में रखिए। नमस्कार, धन्यवाद आपका।